मेरे प्यारे दोस्तों, अगर किसी दिन आपको आधी छींक आए और रुक जाए, आधी छींक मतलब समझते हो ना, ऐसे करने लगे आ छींक, कोई याद कर रहा था कि सोचते सोचते कई बार तो लिस्ट पूरी सामने आ जाती है, जैसे कंप्यूटर में डेस्क के सामने आ जाती है ना, किसने याद किया होगा, नहीं यार इसने तो नहीं, इतनी सी देर में सारी लिस्ट सामने होती है। तो समझ जाइएगा कि किसी दिन अगर आपको आधी छींक आए और वो रुक जाए तो समझ जाइएगा, तो समझ जाएगा किसी ने आपको याद तो किया है, किसी ने आपको याद तो किया है। फिर उसने सोचा, फिर उसने सोचा यार वो तो बेरोजगार है, यार वो तो बेरोजगार है, चल भाड़ में जाने दे। इसीलिए तो कहते हैं ना मेरे दोस्त कि बाबू सोना जब याद करते हैं ना, या बाबू सोना जो बनते हैं ना, उस बेरोजगारी में बनते हैं कि खाली बैठे क्या करें। लेकिन अगर सक्सेस होकर के आपको कुछ बनना है, यानी कि बाबू सोना से आगे निकलना है, तो बाबू सोना तो सिर्फ बेरोजगारी में बनते हैं, लेकिन शादियां जो होती हैं ना दोस्त, शादियां जो होती है वो हैसियत देख करके होती है। इसलिए अगर बेरोजगारी में जी रहे हो ना और अपनी हैसियत बनानी है ना, तो ये जो छींक छाँक के चक्कर है ना, इनको छोड़ दो। अभी ये गोल्डन चांस आपके सामने आने वाला है, राजस्थान रोडवेज भर्ती। आपको सोलह सौ पचास पोस्ट के लिए बता तो दिया गया, लेकिन आपको हर जगह ड्राइवर कंडक्टर ही बनाया जा रहा है। लेकिन साहब ड्राइवर कंडक्टर को तो फिर उसी हिसाब से शादी होगी, ठीक है। हमें तो साहब ऑफिसर बनना है। अगर ऑफिसर बनने का सपना रखते हो और बाबू सोना से, मेरे बाबू ने खाना खाया से आगे बढ़ना चाहते हो कि मेरे बाबू को खाना खिला सको, ठीक है, वैसा बनना है ना, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक अच्छे लेवल पे एक अच्छी जॉब का इंतज़ार होगा, वो इंतज़ार पूरा होने वाला। लेकिन सर ये इंतज़ार पूरा होने से पहले ही राजस्थान में एक cet का लफड़ा है ना, ये खा जाता है। हम सपने देखते हैं उससे पहले ही वो अधूरे रह जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं, ये जो पोस्ट मैं बताने जा रहा हूँ ना, ये आपका cet का कोई रगड़ा नहीं है, ये विदाउट cet है। तो बार बार ये चीज़ मत पूछिएगा कि ये वैकेंसी cet से आएगी क्या। देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में मैं स्पेशली बात करने वाला हूँ राजस्थान रोडवेज भर्ती के अंदर ticket inspector, ठीक है, जिसे ट्रांसपोर्ट सहायक भी बोला जाता है, ठीक है, ध्यान से समझ लीजिएगा, जिसे इस जिसे इस डिपार्टमेंट में यातायात निरीक्षक भी बोला जाता है। इसमें दो पोस्ट होती है, यातायात निरीक्षक और सहायक यातायात निरीक्षक। ये क्या होती है मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से बताऊंगा। सबसे बड़ी बात मैंने यहाँ लिखा है कि सिलेबस में ओनली रीजनिंग और राजस्थान जी के, ऐसी वैकेंसी जिसके अंदर सिर्फ रीजनिंग, और रीजनिंग भी ये समझ करके चलिएगा कि अस्सी परसेंट सिर्फ रीजनिंग हो और बाकी का जो बीस परसेंट से भी कम पोर्शन होना वो राजस्थान जी के हो, तो कैसा लगेगा? बोलिए मज़ा आएगा या नहीं आएगा? आ जाएगा ना। लेकिन इससे पहले मैं आपको और बता दूं कि Officer Level की पोस्ट के अंदर मैंने आपको कल भी वीडियो बनाया तो उसमें आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला, लेकिन सब जगह आपको सिर्फ ड्राइवर कंडक्टर बताया जा रहा है। पहले आपको पता था कि ये ग्यारह हज़ार के आसपास पोस्ट खाली थी, तो पूरे के पूरे सोलह सौ पचास ड्राइवर कंडक्टर ही थोड़ी दे देंगे भाई, उनमें भी और भी पद थे, तो उनके बारे में भी मैं आपसे बात करने वाला हूँ। उसमें कौन कौन से पद आएंगे पहले वो बता दूं। अगर आप लोग चाहेंगे तो उनकी भी मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा, वो आप पे डिपेंड करता है। तो इस वीडियो पे आप कितना प्यार लुटाते हैं, जितना आप इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करके अपनी राय देंगे, कमेंट करके, ठीक है, जितना प्यार मिलेगा उतनी ही चीज़ें मैं आपके लिए प्रोवाइड करवाऊंगा। इस पर सिलेबस वीडियो, बुक्स पर और कैसे तैयारी करी वो सब कुछ आपको यहाँ पे बता करके चलूँगा, ठीक है। अलग से वीडियो चाहिएगा तो अलग से भी बताऊंगा। ये यातायात सहायक यानी कि इसको ticket inspector भी बोला जाता है, ये क्या होता है इसके बारे में मैं बात करूंगा। इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा पीछे लेकर के चलता हूँ, थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है तो वीडियो के अंत तक जरूर देख लीजिएगा। मैं दो हज़ार तेरह में लेकर के जाता हूं कि दो हज़ार तेरह में Officer Level की कौन कौन सी पोस्ट आई थी, उसके बाद में आगे अभी दो हज़ार चौबीस में कौन कौन सी पोस्ट आ सकती है। सर ये जो सोलह सौ पचास पोस्ट है क्या इतनी आएगी? देखिए अभी बजट में घोषणा हुई है, उसके बाद में इन पदों को बढ़ाया जा सकता है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा, ये पद बढ़ेंगे, मैं अभी आपको बता देता हूँ, ध्यान से समझ लीजिएगा। मैं आपको दो हज़ार तेरह में लेकर के चलता हूँ, ये बात कब की है सारी डिटेल से बता रहा हूँ, बाद में आपको काफ़ी वीडियोस देखने को मिल जाएंगे, लेकिन अभी आपको ऐसा डिटेल वीडियो कहीं पे भी नहीं है। ध्यान से समझिएगा, सैटरडे फरवरी दो हज़ार दो हज़ार तेरह के अंतर्गत ये जो चीज़ें आपका नोटिफिकेशन निकले थे उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। Officer post in R S R T C यानी राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम के अकॉर्डिंग मैं बोल रहा हूँ। ये सारी चीज़ें मैंने एक वेबसाइट से, अलग अलग वेबसाइट अलग अलग जो अनुमान लगा करके चलती है, लेकिन ये एक तरीके से दो हज़ार तेरह में जो ऑफिशियल तरीके से जो वैकेंसी आई थी उसके बारे में आपको बता रहा हूँ। ऑनलाइन एप्लीकेशन इन्वाइटेड किस किस पोस्ट के लिए जो है आपको इन्वाइट किया गया है। असिस्टेंट जोनल मैनेजर की पोस्ट है जो उस टाइम पर आई थी, चार पोस्ट, ध्यान से समझ लीजिएगा। असिस्टेंट मैकेनिकल इंजीनियर की पोस्ट आई थी, चार पोस्ट आई थी। अकाउंट ऑफिसर, ठीक है, लेखाकारी यानी आप जिसे अकाउंटेंट बोलते हैं, जूनियर अकाउंटेंट अलग होगा, ये अकाउंटेंट की एक पोस्ट है। असिस्टेंट डिपो मैनेजर, ठीक है, ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर यानी कि सहायक आगार की जो पोस्ट है वो पंद्रह पोस्ट है। असिस्टेंट ट्रांस ये ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर जो मैंने आपको सहायक यातायात निरीक्षक बोला, इसकी बहत्तर पोस्ट आई थी। ये समझिएगा, ये वही पोस्ट है जो ticket inspector के नाम से मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये वही पोस्ट है। इसके साथ में एक और आपको पोस्ट आगे बताऊंगा, ठीक है। इसके अंदर आपका एक, ये तो सहायक यातायात निरीक्षक, यातायात निरीक्षक और होते हैं। सिंपल सी बात है सर, ये क्या होता है थोड़ी देर में बताऊंगा। आपने देखा होगा जब आप सफ़र करते हैं तो आपके एक फ्लाइंग की गाड़ी आती है, ध्यान से देखा होगा आपने, फ्लाइंग की गाड़ी आती है, गाड़ी को रोक करके आपकी टिकट वगैरह चेक की जाती है, देखा होगा ना आपने, ठीक है। तो वहाँ से भी अंदर एक और अधिकारी बैठा होता है उस गाड़ी के अंदर, वो खुद नहीं आता है, उसके साथ के सहायक यातायात निरीक्षक वहाँ आकर के कंडक्टर से पूरी डिटेल मांगी जाती है, और जो मेन यातायात निरीक्षक होता है वो भी वहीं होता है। ध्यान से समझिएगा, इसके बारे में बात करूंगा। जूनियर इंजीनियर की ग्रेड बी की पच्चीस पोस्ट थी, इसमें एज फैक्टर मांगा गया था अठारह सौ पैंतीस। ये उस टाइम की बात है, दो हज़ार तेरह में आई थी। अभी एज फैक्टर भी क्या होगा सब कुछ बताने वाला हूँ। पहले ये देख लीजिएगा कि Officer Level की कौन कौन सी पोस्ट मांगी जाती है। यानी राजस्थान रोडवेज में सिर्फ ड्राइवर कंडक्टर ही नहीं होता भाई, उनको ऑपरेट करने के लिए भी तो ऊपर वाली पोस्ट पे भी तो चाहिए, तो डायरेक्टली डायरेक्ट कंडक्टर ही थोड़ी ले लेंगे, ये भी तो आप समझ रहे हो ना, समझ के चलिएगा। अब हो सकता है इसके ऊपर बाद में कटाक्ष भी हो सकता है, और हो सकता है इसके ऊपर बहुत सारे वीडियोज भी मिलेंगे, वो तो आपको देख ही लोगे, हमेशा अक्सर होता है। लेकिन कॉपी पेस्ट करके मैं भी आपको वही पकड़ा दूं तो फिर अलग क्या होगा, इसलिए वो चीज़ समझ करके चलेगा। ये चीज़ समझ में आ गई। अब चलिए यहाँ से बात करने के बाद में और कौन कौन सी पोस्ट आ सकती है वो मैं आपको बता सकता हूँ, ध्यान से समझ करके चलिएगा। यहाँ पे जो आपकी पोस्ट के लिए है ना, इसमें और कौन कौन सी पोस्ट है, इसमें जूनियर अकाउंटेंट की पोस्ट भी आती है, ठीक है, ध्यान से समझ लीजिएगा। मैं आपको पोस्ट भी बता देता हूँ। इसके अंदर जो मोस्टली जो अलग अलग लेवल की जो पोस्ट है ना, वो चीज़ें मैंने आपके लिए डेटा निकाल करके रखे हैं। जूनियर अकाउंटेंट भी है, ठीक है, इसके अंदर आपकी जूनियर इंजीनियर की पोस्ट भी है। अब वो कितनी कितनी आती है वो चीज़ें आपको डिपेंड करेगी, ठीक है। जूनियर इंजीनियर की पोस्ट भी है, इसी के साथ में आपको संगणक की पोस्ट भी देखने को मिलेगी। क्लियर है गाइज, संगणक की पोस्ट है। उप भंडार निरीक्षक, ठीक है, उप भंडार निरीक्षक की पोस्ट भी आती है इसके अंदर। अलग अलग पोस्ट है, अभी और बताने वाला हूँ। इसी के साथ में आपको जूनियर क्लर्क, जिसे एल डी सी आप बोलते हैं ना, जूनियर क्लर्क यानी कि एल डी सी की पोस्ट भी आपको देखने को मिल सकती है। वो कितनी कितनी दे, चाहे दस दे चाहे पंद्रह दे, वो अलग बात है, वो डिपेंड करता है डिपार्टमेंट के ऊपर, वो बताने वाला मैं कोई नहीं होता हूँ। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि Officer Level की पोस्ट है। मनी ड्राइवर कंडक्टर के अलावा भी जो पोस्ट है नॉन टेक्निकल की अगर मैं बात करूं, ये पोस्ट भी आपको देखने को मिलेगी। अब एक्सपेक्टेड कितनी पोस्ट आ सकती है, मैंने जो कल वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि दो सौ से तीन सौ पोस्ट है, अलग लेवल की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, जिसमें से राउंड फिगर में ये है कि दो सौ से तीन सौ के बीच में, यानी दो सौ पचास से तीन सौ के बीच में कितनी पोस्ट देखने को मिल सकती है, वो एक्सपेक्टेड है, मैं बता रहा हूँ। कोई लोग होते हैं ना अपवाद, जिनको प्रॉब्लम हो जाती है, पेट में गुड़गुड़ होने लग जाती है, तो मैं पहले ही बोल दूँ। इसके अंदर मैं इसके लेकर के बात करूंगा, यहाँ पे देख लीजिएगा, और फिर मेन पोस्ट की बात करने वाला हूँ, लेकिन ये चीज़ें भी समझाना जरूरी था। ये संभावित पोस्ट है, ठीक है, राजस्थान रोडवेज के अकॉर्डिंग। यहाँ से समझ लीजिएगा, आप भी जाके चेक करेंगे तो आप अलग अलग वेबसाइट पे अलग अलग डेटा आपको मिल सकते हैं, लेकिन जो जितना आपको एक्यूरेसी के साथ पॉसिबल हो सकता था वो डेटा मैं आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। असिस्टेंट जोनल मैनेजर की जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल सकती है, ध्यान से समझ लीजिएगा, सात पोस्ट देखने को मिल सकती है। असिस्टेंट टेक्निकल ये मैकेनिकल इंजीनियर की है, वो आठ पोस्ट देखने को मिल सकती है। अकाउंट्स ऑफिसर की दो पोस्ट देखने को मिल सकती है। जूनियर इंजीनियर की आपको यहाँ पे ये मान करके चलेगा ग्रेड बी के साथ में ए और बी दो ग्रेड है, सत्तर पोस्ट देखने को मिल सकती है। असिस्टेंट जो डिपो मैनेजर है, ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर है, ठीक है, सहायक जो आपका आगार भंडार निरीक्षक वाली जो पोस्ट बोली थी ना मैंने, उसके लिए twenty post, assistant transport inspector सहायक यातायात निरीक्षक की सौ पोस्ट। मैंने कल आपको बोला था कि सौ से डेढ़ सौ के आसपास हो सकता है ये दो सौ तक भी जाए, सौ पोस्ट इसी के साथ में ये होगी सहायक यातायात निरीक्षक और एक यातायात निरीक्षक की है ना, ये भी आपको यहाँ पे सहायक आगार और यातायात निरीक्षक, इसमें दोनों की दोनों पोस्ट है। ध्यान से देख करके चलिएगा, यहाँ पे सहायक आगार प्रभात और यातायात निरीक्षक ये भी पोस्ट है, तो यानी हंड्रेड प्लस तो यहाँ पे अकॉर्डिंग अगर अपन लेके चले ना, ये देखने को मिल रही है। जूनियर इंजीनियर की सत्ताईस पोस्ट है, लेबर वेलफेयर की है जीरो छः पोस्ट है। इस तरीके से आपको अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर, ठीक है, सॉरी डिपार्टमेंट नहीं, अलग अलग पोस्ट है, वो अलग अलग तरीके से आपको यहाँ पे इसी डिपार्टमेंट के अंदर देखने को मिल सकती है। अभी हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर और भी पोस्ट के लिए जो मैं आपको संगणक वगैरह एल डी सी वगैरह वो बताया हूँ, वो भी इसमें कम ज़्यादा वो हो सकती है, लेकिन मैं आपको एक नॉर्मली पोस्ट बता करके चलूँ, ये ये पोस्ट जो ड्राइवर और कंडक्टर के अलावा भी होती है। ड्राइवर कंडक्टर वाले ये मत सोचिएगा सर हमारे लिए तो आपने वीडियो बनाया नहीं, अलग से आपके लिए भी एक अलग से वीडियो बनाऊंगा अगर आप इसको देख रहे हो। सिलेबस के लेकर के भी मैं आपको बात करूंगा। अभी हम बात करने वाले हैं यहाँ पे ये पोस्ट सौ से, यहाँ पे अगर मैं दस पोस्ट भी आता है सहायक की मानूँ और सौ पोस्ट ही है, आप ये मान करके चलिएगा कि ये पोस्ट अभी देखने को आपको मिलेगी ना तो सौ से डेढ़ सौ के बीच में देखने को मिल सकती हो सकता है। एक और चीज़ अभी बता दूं, ये पोस्ट हो सकता है कि एक बार अंडर इन हंड्रेड भी आ जाए, अगर आप ये भी होगी तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, सौ से हंड्रेड भी, लेकिन ये पोस्ट एक बार हमें देख करके चलनी है। अभी बता रहा हूँ, आपने तो इतनी पोस्ट बताई, इतनी आई, वो डिपेंड करेगा ऑफिशियल तरीके से। तो चलिए अब मैं बात करता हूँ इस पोस्ट को लेकर के। पहले आपको ये समझाना जरूरी था, राजस्थान रोडवेज के अंदर ticket inspector या यातायात सहायक जो निरीक्षक होता है या जो यातायात निरीक्षक होता है वो क्या होता है। इस पोस्ट के लिए मैंने आपको थोड़ा बहुत अभी बताया था कि ये एक तरीके से ticket inspector होता है, जब आपकी बस की चेकिंग वगैरह होती है या फिर और भी चीज़ें जो मैनेज करना होता है। यातायात इंस्पेक्टर का काम क्या होता है कि आपकी बस सुचारू रूप से संचालन हो रही है, टिकट चेक करना ही खाली काम नहीं होता, वो तो एक चीज़ होती कि उसमें भी एक तरीके से एक चेकिंग का एक माध्यम होता है कि बस के अंदर जो चीज़ होती है। कई बार आपने देखा कि रोडवेज घाटे में चल रही है, आपने पिछली सरकार के अंदर यही सब देखा, डेली न्यूज़पेपर में आता है तो रोडवेज घाटे में चल रही है, रोडवेज का जो है वो घाटा पूरा नहीं हो रहा, वित्तीय स्वीकृति नहीं मिल पा रही, उसके रीज़न कहीं पर यही है। कई बार क्या होता है आपने देखा होगा कि कंडक्टर, आप गाँव में जाते हो, कंडक्टर क्या होता है ना, इनमें से कंडक्टर भी कुछ बनेंगे तो आपसे मान लीजिए कहीं का किराया दस रुपये, आपको पाँच रुपये ले ली, जेब में डाल दी, टिकट नहीं दी। आपने बोला कि दो रुपये खुले नहीं, आठ रुपये ले ली, जेब में डालिए, टिकट नहीं दे। होता ना एक बार, आप कई आपके गांव के आसपास कई बार देखते होंगे कंडक्टर, आप एस टी लेते थे, एस टी लेते थे तो आपको मान लीजिए उस टाइम पे आज से पाँच सात साल पहले दो रुपये, तीन रुपये, पाँच रुपये कहीं के एस टी थे, आज दस रुपये मिनिमम एस टी है। आप दस रुपये दे रहे हैं तो आपको एस टी की टिकट भी नहीं देता है। और अगर मांग लेते हो, लेडीज मान लेते, बैठी रहतो गुणा रहे छे काई कर ली टिकट को तू, ये इस लैंग्वेज में बोलते हैं कंडक्टर। आपने देखा होगा आपकी मम्मी आपके कोई भी जाते हैं ना तो उस तरीके से आप कई बार इस चीज़ को फेस करोगे, आपने देखा होगा। तो टिकट नहीं देते हैं, जैसे ही पता चलता है दूसरा सामने वाला ड्राइवर इशारा कर देता है बस वाले को। अगर ये चीज़ रिलेट करती है तो आप बताइएगा कि मैं सच बोल रहा हूँ या झूठ बोल रहा हूँ। उसके लिए किसी भी पोस्ट के लिए उसके अंदर जाना ज़रूरी है, उसका दर्द समझना ज़रूरी है। आपके साथ भी कई बार ऐसा हुआ होगा, आपकी मम्मी को, आपके किसी रिलेटिव को किसी ने ऐसे बोला होगा, इस तरीके से बिहेव करना होता है, तो सामने वाला ड्राइवर इशारा कर देता है, ऐसे कर देता है, ठीक है, यानी सामने खड़ी है गाड़ी, तो उसी टाइम पे कंडक्टर बोलता है टिकट किस किस के पास नहीं है भाई, टिकट ले लेना, नहीं फिर बाद में जुर्माना लग जाएगा, पकड़े जाओगे। उस टाइम पे आप बोलोगे ना अंकल मैंने भी पैसे दिए थे, नहीं दिए, अरे तो दो रुपया ले रहा करें, ये बोल के आपकी गलती निकालेगा। उस टाइम पे जब वो ऊपर बस के अंदर आते हैं या फिर ड्राइवर जा कर के चेक करवाए, कहीं कहीं चेक पोस्ट होती है ना, वहाँ जा कर के चेक करवा के आता है। अब समझ गए क्या होता है, ठीक है। कुछ ही दिनों में अगर आप लोग चाहेंगे और इस वीडियो को अगर आप प्यार देंगे तो मैं, मेरी कोशिश है, बहुत ऐसे नॉन भी है जिन्होंने दो हज़ार तेरह में ये एग्ज़ाम देने के बाद में लगे थे, मेरी कोशिश रहेगी मैं उन लोगों से आपसे रूबरू करवाऊँगा, तो आप और चीज़ें समझ पाएंगे। आप चाहेंगे ऐसा करना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं फिर से कह रहा हूँ, ये पहला वीडियो यूट्यूब के ऊपर इस चीज़ के ऊपर, उसके बाद आपको कॉपी पेस्ट खूब मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपका विश्वास है तो चैनल पे जुड़े रहिएगा। अब इसकी तैयारी कैसे क्या करिए, सिलेबस क्या आएगा, वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, इसको समझ कर चलिए। राजस्थान रोडवेज भर्ती ticket inspector ये समझ गए, ठीक है। रहीसों वाली नौकरी है। अगर कई लोगों का काम होता ना कि हम तो ईमानदारी से नहीं कमाते, तो यहाँ पे अधिकतर चीज़ें होते हैं ना जो बेईमानी से कमाते हैं उनको रोकने वाला काम है। अगर आप ईमानदारी से चलते हैं ना बेईमान लोगों को पकड़ करके, तो एक अच्छी वर्चस्व वाली जॉब है। आप खुद भी बेईमान बन जाते हैं, टेबल के नीचे से लेने की आदत है तो वो एक अलग बात है, लेकिन ईमानदारी से चलते हैं ना तो ये बहुत अच्छी जॉब है। मतलब आप एक अलग से गाड़ी मिलती है, आपने नहीं देखा हो तो आपने देखो लो फ्लोर में भी कई बार जाते तो यहाँ पर भी मतलब दो हज़ार तेरह में जब लगे थे ना तो आपको बिलीव नहीं होगा कि उन्नीस बीस साल की कुछ लड़कियां ज़्यादा लगी थी इसके अंदर। उन्नीस बीस साल की लड़कियां अगर के आपसे इस तरीके से बोले टिकट दिखाओ, कैसा फील होगा, वो अंदर वो जोश जुनून होगा ना तो अलग ही मज़ा होगा। किसी भी पोस्ट को आप जिया करो अंदर से, जब तक वो आग नहीं लगेगी ना तब तक मज़ा नहीं आएगा। तो पहले समझ लीजिएगा सिलेबस ओनली रीजनिंग और राजस्थान जीके इसके बारे में मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा और वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इसके सिलेबस को लेकर के यहाँ पे मैं बात करूँ ना तो पहले ये देख लीजिएगा, इसका सिलेबस मैंने यहाँ कवर किया है। राजस्थान रोडवेज के लिए सिलेबस मैं डिटेल से बता रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल एड ऑन कर रखी है। इसके अंदर एक सौ बीस क्वेश्चन आते हैं, समझिएगा एक सौ बीस क्वेश्चन आते हैं जो दो हज़ार तेरह के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। फिर पैटर्न चेंज होगा तो यहाँ पे सब्जेक्ट ही आएंगे जो सौ बीस एक से कर सकते हैं। जो एक सौ बीस क्वेश्चन आते हैं, हो सकता है ये पेपर है सौ नंबर का ही होगा, ठीक है, सौ नंबर का ये मार्क्स हंड्रेड मार्क्स होंगे। एक सौ बीस क्वेश्चन एक सौ बीस, इसमें से क्या होगा, एक सौ बीस को मैं डिवाइड करता हूँ, इसमें से आपके अस्सी क्वेश्चन जो होते हैं, अस्सी क्वेश्चन होते हैं वो रीजनिंग के होते हैं। ध्यान से समझिएगा, उम्मीद आपको अच्छे से दिख रहा होगा, ये चीज़ है वो अच्छे से देखिएगा। इसके अंदर एक सौ बीस में से जो रीजनिंग रीजनिंग के होते हैं ना वो अस्सी क्वेश्चन होते हैं। अब आप समझ जाइएगा, हो सकता है किसी को लगे कि सर रीजनिंग पढ़ा रहे हैं इसलिए ये बोल रहे हैं बड़ाई करें, आप जाके चेक कर लीजिएगा भाई, आपको विश्वास ना हो तभी तो कह रहा हूँ। उसके बाद इस पर अलग अलग प्रतिक्रियाएं आएंगी, पहले बता रहा हूँ। इसके बाद में राजस्थान और करंट अफेयर को मिलाकर के इसके अंदर चालीस क्वेश्चन बनते हैं। अब ये दोनों चीज़ें समझ लीजिएगा। इसका डिटेल सिलेबस आप चाहेंगे वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। रीजनिंग रीजनिंग से अस्सी क्वेश्चन और करंट अफेयर और राजस्थान जीके से आपके चालीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, टोटल मिलाकर के एक सौ बीस। ये वो एग्जाम है जिसमें से अगर आप चाहें ना आराम से एक सौ बीस में से है ना हंड्रेड प्लस का आंकड़ा पार कर सकते हो, क्योंकि अस्सी नंबर तो ओनली रीजनिंग रीजनिंग और रीजनिंग में अच्छे से आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। तो पहले एक चीज़ बता दूँ, अगर आप इसकी प्रॉपर तरीके से तैयारी करना चाहते हैं, आपको ट्रस्ट हो तो आपको लगे कि उमेश सर सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए बोल रहे, तो आप प्लीज़ कहीं परेशान मत होइएगा, आपको जहाँ जाना भटकते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आप इसकी प्रॉपर तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो ये जो मैंने थंबनेल यहाँ पे शो कर रखा है, इसका प्रॉपर तरीके से एक ऐसा पीडीएफ कोर्स जिसके अंदर रीजनिंग लाइव है, ठीक है, और रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगी आपको, लाइव या रिकॉर्डेड फॉर्म में। करंट अफेयर अभी इसमें लाइव चल रहा है, ठीक है, और राजस्थान जी के अभी पीडीएफ पैटर्न में है, हो सकता है, लेकिन अभी मैं आपको पीडीएफ ही बोलूँगा, हो सकता है इसमें राजस्थान जी के भी आपको लाइव देखने को मिल जाए, लेकिन अभी मैं आपको पीडीएफ पैटर्न ही बोलूँगा। और इसके अंदर सबसे बड़ी बात, ये एग्जाम आपकी कभी भी हो ये आपको अपडेट होता हुआ मिलेगा एंड तक, और इसके अंदर आपको फ्री कॉम्बो और सेपरेट टेस्ट सीरीज और देखने को मिलेगी। तो इससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए, प्रॉपर तरीके से इसी एग्जाम के अकॉर्डिंग आपको रीजनिंग अस्सी नंबर की आएगी। आप कई लोग सोच रहे होंगे मैं एस एस सी की तैयारी कर रहा हूँ, बैंक की कर रहा हूँ, तो ये मेरे काम चल जाएगा। देखिए हर एग्जाम का अलग पैटर्न होता है, समझ आएगा। जैसे मैं कोऑपरेटिव बैंक वालों को हमेशा बोलता हूँ, हर एग्जाम का अलग पैटर्न होता है, तो आप सबको मिक्स करके मत चलिएगा। रीजनिंग रीजनिंग आपको इसके अंदर माला माल कर देगी। और चालीस नंबर का जो होता है इसमें राजस्थान जी के आता है। फिर भी मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ, अगर इन फ्यूचर कुछ चेंजेस होते हैं तो आपको अलग से कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा, वो उसी चार्ज के अंदर जो भी अगर कुछ सब्जेक्ट जुड़ता है या घटता है वो इसी के अंदर सब कुछ हो जाएगा, आपको अलग से कुछ पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो पहली बात, आपको ट्रस्ट हो तो ही आप जुड़िएगा। ये चीज़ मैंने आपको बता दी, लेकिन एक ऐसी पोस्ट है ना जिसको आप एक तरीके से होता है ना कि फ्री माइंड होकर के आप जॉब भी करो, लेकिन कोई टेंशन ना हो, ऐसा ना हो किसी का दबाव ना कि ऑफिस में बैठे बैठे थक चुके हो, एक अच्छे लेवल की जॉब करना चाहते हो तो ये वैकेंसी आपके लिए है, ठीक है। हो सकता है आपको ड्राइवर कंडक्टर बताया जाए तो वो आपकी मर्जी, आपको क्या बनना है क्या नहीं बनना है। मेरे अकॉर्डिंग जो चीज़ें हैं एक अलग चीज़ों को लेकर के हमें चलना होता है। सोलह सौ पचास सिर्फ ड्राइवर कंडक्टर के लिए कहीं पर भी नहीं बोला है, तो जो लोग आपको बता रहे हैं ये चीज़ ज़रूर सुन लीजिएगा।
ठीक है। तो यहाँ पे एक सौ बीस में से सिर्फ सिर्फ आपको राजस्थान जी के और रीजनिंग पढ़नी है। ऐसी पहली पोस्ट होगी शायद जिसके अंदर आपको ज़्यादा माथापच्ची करने की, लेकिन कंपटीशन बहुत अच्छा होगा। इसके लिए आपको प्रॉपर तरीके, आपको लग रहा है मैं अभी जैसे मैंने बोला एस एस सी कर रहा हूँ तो मैं रीजनिंग तो निकाल लूँगा, बैंक की करूँ, नहीं, एक प्रॉपर तरीके से चलोगे ना। होता है ना, हम कहीं जा रहे हैं कि किसी शादी का कार्ड बांटने जा रहे हैं, वहाँ जा रहा हूँ तो लोग कार्ड बैठे भी पकड़ा जाए, तो फिर क्या बोलते हैं रिश्तेदार, बोले यहाँ चाल तो सो आयो छो कार्ड यहाँ पकड़ार चल गो, होता है ना। तो वो शादी में आएंगे नहीं आएंगे उन पे डिपेंड करता है। इज्जत के साथ किसी को इनवाइट करो, जैसे ये आपका सपना है, इज्जत के साथ प्रॉपर इसी से जुड़कर चलिए, सपना आपका होगा। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ ना कि हमेशा ध्यान रखना मेरी टैगलाइन, मैंने हमेशा आपको बोला है, ठीक है, कि किस तरीके से आपको चलना है उस चीज़ को ज़रूर समझ करके चलिएगा। मंजिल आपकी, मंजिल आपकी है, वो आपको डिसाइड करनी है, प्लस रास्ता हमारा। ये हमेशा जैसे मुस्कुराते रहे आप उमेश सर के साथ है ना, ठीक उसी प्रकार ये टैगलाइन है कि मंजिल आपकी रास्ता हमारा, उसके बराबर अगर आप चलते हो ना तो सफलता आपकी इस चीज़ में कि आपका आपका सपना पूरा होगा। हमारी सफलता ये कि आपने जो विश्वास किया उस पर हम खरे उतर पाए। तो अगर इस पर आपको विश्वास है तो आप जुड़ सकते हैं। इसके रिगार्डिंग और भी कोई क्वेरी हो तो आप इस नंबर पर double seven double three nine four three two four three पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर आप इंस्टा पर हैं तो आप इंस्टा पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं, उमेश अंडरस्कोर here. अगर आप इसका डिटेल सिलेबस वगैरह जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट करके बताइएगा, उसका भी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। और बाकी आपको सिलेबस वगैरह सब कुछ है, आपका ये जो कोर्स है इसके अंदर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हो जाएगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार जाकर चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप मिलती रहेगी, लेकिन इस सपने को मिस मत कीजिएगा। तो उम्मीद है एक प्यारी सी स्माइल आपके फेस के ऊपर आई होगी, उसे बनाए रखिए और हाँ मुस्कुराते रहिएगा आप उमेश सर के साथ। वीडियो देख के कैसा लगा वो कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। अपनी प्रतिक्रिया आप व्हाट्सअप नंबर और इंस्टाग्राम पे भी जुड़ करके दे सकते हैं, ठीक है। तो अभी एक प्यारी सी स्माइल के साथ अभी के लिए विदा चाहता हूँ, जल्द मिलूंगा आप लोगों के साथ। इसका जी कोर्स है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, आप चाहे तो जुड़ सकते हैं। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।